हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे basic Gyan यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे घातांक के सवाल करना कि हम घातांक के सवाल कैसे करें। चलिए दोस्तों, हमने कुछ चार क्वेश्चन लिए हैं जो आपको पूरी चारों क्वेश्चन को हल करना देखना होगा। दोस्तों, इन चार क्वेश्चन को अलग अलग विधि से हम हल करेंगे, तो आप पूरा ज़रूर देखें इस वीडियो को। दोस्तों, सबसे पहले हमारे छः का छः के ऊपर तीन की घात है, इसे हल करना है। तो हम आपके लिए बता देते तीन का अर्थ है कि छः को तीन बार गुणा कीजिए। देखते हैं इसे कैसे हल करना है। हमारे लिए कि सबसे पहले छः पर तीन की घात है तो छः को तीन बार गुणा कर देना है इस प्रकार। फिर इसका जो आंसर निकल के आएगा छः छिंग छत्तीस और छः छिंग छत्तीस, छत्तीस की छः। फिर इसमें इसका गुणा करेंगे तो आंसर आ जाएगा छः छिंग छत्तीस और फिर छत्तीस का गुणा हम छः में करेंगे तो छः छिंग छत्तीस, छत्तीस की छः तीन हाथ से लाइन और छः तीन अठारह, अठारह और तीन इक्कीस, ये इसका आंसर हो जाएगा। दोस्तों, इस प्रकार आपके लिए आंसर को निकालना होगा, यही घातांक। चलिए दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं जिससे आपको बिल्कुल और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि घातांक को हल कैसे करना होता है। तो इसका आंसर 216 आ चुका है। चलिए दूसरा देख लेते हैं। इस पर दो पे दो की घात है तो हम इसे हल करेंगे कि दो का दो बार गुणा अर्थात दो गुणित दो, ये इसका अर्थ हो गया। अब इसको गुणा करेंगे, दो में दो का गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो दूनी चार, ये इसका आंसर हो जाएगा। दोस्तों, इसी प्रकार यदि चार पे तीन का घात होता है तो इसमें होता है चार गुणित चार गुणित चार, तो चार चौको सोलह, सोलह चौको जो आंसर आएगा वो यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट सवाल में दोस्तों यहाँ पर कई लोग गलती कर देते हैं, वो गलती अपने लिए नहीं करना है। सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे कि जो घात है, घात घात का मल्टीप्लाई करेंगे कोष्टक वाली, कोष्टक वाले में। तीसरे में हम घात घात का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो दूनी चार, इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा चार। और फिर इसके बाद में हम पाँच का पाँच गुणित पाँच, पाँच गुणित पाँच, पाँच गुणित पाँच, एक चार बार लिख देंगे और गुणा कर देंगे। इसका देखते हैं, पाँच में पाँच करेंगे तो कितना आ जाएगा पचम पच्चीस। अब पच्चीस का हम पाँच में करेंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस। और एक सौ पच्चीस का हम पाँच में करेंगे तो आ जाएगा छः सौ पच्चीस। ये हमारा आंसर हो जाएगा। इस प्रकार दोस्तों आपके लिए निकालना है। अब इसके बाद में ये क्वेश्चन चौथा है तो हम इसे हल करेंगे कि इसे हल कैसे करना है। दोस्तों अक्सर लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पर गुणा कर देते हैं, तीन का दो में कर देते हैं और छः का मल्टीप्लाई मतलब ऐसा हल कर देते हैं। ये बिल्कुल गलत है दोस्तों, हमें इसे नए तरीका से हल करना होता है। इसमें ये अलग रूल्स लगता है और इसमें एक अलग रूल्स लगता है। सबसे पहले यहाँ पर हम जैसे कि यहाँ पर देखा था दो पर दो की घात थी, तो यहाँ पर क्या है दो पर तीन की घात है। तो पहले इस घात को हल करेंगे, ऊपर वाली घात को। तो ऊपर वाली घात को हल करेंगे तो दो गुणित दो गुणित दो, मतलब तीन बार घात है, तीन आ जाएगा। तो दो तीन, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो ये आंसर हो जाएगा आठ हो जाएगा। इसका कितना आंसर हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो इसका बराबर में आ जाएगा तीन की घात आ जाएगी आठ। तो हम अब क्या करेंगे कि तीन का मल्टीप्लाई आठ बार करेंगे, मतलब तीन का मल्टीप्लाई आठ बार करेंगे जब जाके इसका हल निकलेगा। चलिए दोस्तों, ये हल आप निकाल लीजिए कितना हल है और कमेंट कर दीजिए कि इतना हल आ गया है। दोस्तों और कई रूल्स होते हैं घातांक के, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए ज़रूर लेकर आएंगे। दोस्तों इस वीडियो को अपना अपना सपोर्ट दीजिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि सभी स्टूडेंट के लिए समझ में आ सके घातांक के नियम। मिलते हैं न्यू वीडियो में।